नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sandeep Kumar. आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं लेके आता रहता हूँ ऐसी बहुत सारी अपडेट, चाहे वो जर्मनी के बारे में हो, चाहे वो यूके के बारे में हो, चाहे शेंगन वीज़ा के बारे में हो, चाहे स्पाउस वीज़ा के बारे में हो। आज का हमारा मेन टॉपिक है वह TestAS के बारे में। बहुत सारे लोग पूछ रहे थे जर्मनी में जब से TestAS आया तो बहुत सारी मुश्किलें आनी शुरू हो गई हैं। सबसे पहले तो मुश्किलें उन लोगों के लिए आई हैं जो लोग फ्री फंड में फेक डॉक्यूमेंट लगा के जा रहे थे। तो जो बच्चे पढ़े लिखे हैं, इंटेलिजेंट है, शार्प माइंड है, वो टेस्ट ऐसे बिल्कुल नहीं घबराएंगे, ना ही वो घबराना चाहेंगे, क्योंकि जो ट्वेल्थ में पढ़ाया गया है, जो इलेवन में पढ़ाया गया है, जो टेंथ में पढ़ाया गया है, उसी के बेस में क्वेश्चन आते हैं। जिन बच्चों ने ट्वेल्थ में या इलेवन में पढ़ाई की है, अच्छे नंबर लिए हैं, वो तो वैसे ही पास हो जाएंगे। तो उन बच्चों के लिए 130 में से 80 नंबर लेना, 100 नंबर लेना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, वो आराम से अपने नंबर ले सकते हैं। घबराने की ज़रूरत उनको हो जिन्होंने पढ़ाई नहीं की सारा साल, जिन्होंने कॉपी करके पास किया है, नकल करके पास हुए हैं, तो उन लोगों को घबराने की ज़रूरत है। जो लोग सोचते थे पैसा फेंको वीज़ा ले लो, वो चीज़ें सारी बंद हो चुकी हैं। तो वो लोग ऑब्वियसली या तो वो इंडिया में स्टडी करेंगे, या तो अगर मेहनत करके फॉरेन की कंट्री में जाएंगे। जिनके पास पैसा बहुत ज़्यादा है, या तो वह कनाडा में ट्राई करते हैं, या तो ऑस्ट्रेलिया में ट्राई करते हैं, या तो यूके में ट्राई करते हैं। जिनके पास स्किल ज़्यादा है, ज़्यादा माइंड शार्प है, ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, ज़्यादा हमें हाई लेवल की स्टडी मिल जाए और पैसा भी ना खर्चना पड़े, तो वो है जर्मनी। तो बहुत सारे बच्चे जर्मनी में जाना शुरू कर दिया था। जब लोगों को पता चला कि जर्मनी में फ्री स्टडी है, कुछ डॉक्यूमेंट ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है, कुछ दो तीन डॉक्यूमेंट जमा कराओ, वहाँ पर फुलफिल करो, अपना वीज़ा ले लो। तो लोगों ने ऐसे मिसगाइड कर दिया था कंट्री को, फेक डॉक्यूमेंट लगाने शुरू कर दिए थे। इतनी ज़्यादा एप्लीकेशन जमा हो गई थी लोगों को, कुछ लोगों को तो वीज़ा भी मिल गए थे। तो अभी जर्मनी स्टिक हो गया है, तो उन लोगों के लिए बहुत सारी वार्निंग दे दी गई है। अगर आप जर्मनी में आना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो आप पढ़ाई लिखाई वाले अच्छे डॉक्यूमेंट लेके आइए, जैसे कि आईएलटीएस सिक्स बैंड कम से कम तो होने चाहिए। अब डिपेंड करता है आप कौन सी यूनिवर्सिटी में पेड एजुकेशन में जा रहे हैं या फ्री स्टडी में जा रहे हैं। फ्री स्टडी में जा रहे हैं तो इसका अलग क्राइटेरिया है, अगर आप जानना चाहते हैं आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अलग से। तो अगर आपके पास आईएलटीएस का सर्टिफिकेट नहीं है तो आप जर्मन लैंग्वेज के साथ भी जा सकते हैं। अगर आपके पास जर्मन लैंग्वेज नहीं है, ए वन ए टू नहीं किया, तो हम उसमें आपकी पूरी मदद कर सकते हैं, आपको उसमें क्लासेस भी दे सकते हैं। ये तो है जर्मन लैंग्वेज के बारे में या आईएलटीएस के बारे में, ये तो मैंडेटरी उन्होंने किया ही किया है, क्योंकि जो कि हर बच्चे को करना चाहिए। क्योंकि अगर आप वहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं, अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है, आप जर्मनी पहुँच गए, आप पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, बाद में आप फेल हो जाएंगे, ना आप घर ना वहाँ के रहेंगे ना यहाँ के रहेंगे, तो उन लोगों के लिए दिक्कत है। इसलिए आप जब भी किसी फॉरेन कंट्री में जाएँ, आईएलटीएस के साथ ही जाएँ, चाहे साढ़े पाँच बैंड क्यों ना हो। इससे क्या होता है, आपकी जो इंग्लिश है थोड़ी शार्प हो जाती है, पढ़ने में थोड़ी आसानी हो जाती है, सामने वाला टीचर क्या समझ रहा है वो समझ में आता है। जब हमें ट्वेल्थ में या टेंथ में हमें टीचर पढ़ाते हैं तो हमें उनकी इंग्लिश समझ में आती है, उनका जो एसेंट है समझ में आता है। जब हम किसी फॉरेन कंट्री में जाते हैं, चाहे सिंपल इंग्लिश क्यों ना बोल रहे हो, हमें वो एसेंट समझ में नहीं आता है, वो क्या बोलना चाहते हैं। इसलिए हर बच्चों को मैं ये कहूँगा आईएलटीएस के साथ ही जाएँ अगर आप करियर बनाना चाहते हैं। अगर आप टाइम पास करना चाहते हैं, आवारागर्दी करना चाहते हैं, तो जैसे मर्जी अप्लाई करें, क्योंकि उसमें क्या होता है वीज़ा रिजेक्शन के चांस थोड़े ज़्यादा भी होते हैं।
टीचर्स को भी पता होता है कि ये बच्चा पढ़ाई पढ़ने वाला नहीं, टाइम पास कर रहा है, इसने ऐसे ही डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए। तो कुछ यूनिवर्सिटी क्या करती है, पहले इंटरव्यू इनका रिजेक्ट कर देती है, कोई एप्लीकेशन फ़ीस भी नहीं लेते हैं। अभी एक कंट्री है लाटविया, लाटविया क्या कहती है, डॉक्यूमेंट दे के एडमिशन रिजेक्ट करना शुरू कर दिया है। जिनके पास आइलेट्स हैं, अच्छे नंबर हैं, उन्हीं को वो एडमिशन दे रहे हैं, उन्हीं का इंटरव्यू ले रहे हैं, उन्हीं की ही फाइल सबमिशन हो रही है, तो उनकी कोई दिक्कत नहीं है। तो जर्मनी तो इससे बहुत ज़्यादा आगे है। तो सोचिए जर्मनी ऐसे बच्चों को एडमिशन बिल्कुल नहीं देगी। जो बच्चा पढ़ाई में मेहनत करेगा वही बच्चा एडमिशन ले पाएगा, वही बच्चा वीज़ा ले पाएगा। तो फेक डॉक्यूमेंट से बचने के लिए उन्होंने क्या किया था, एपीएस का रूल ला दिया था। बहुत ही आसान वे है, तो लोग घबराने लग गए थे। घबराने की कोई जरूरत नहीं, ऑनलाइन है, क्योंकि यह कंट्री पहले लाटविया ने भी शुरू किया था कि डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाओ, उसके बाद एम्बेसी में फाइल जमा कराओ। तो सेम वही प्रोसेस उन्होंने जर्मनी ने भी शुरू कर दिया है, अभी से को भी दो तीन महीने शुरू कर दिया एपीएस रूल। तो बहुत ही आसान, इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी दो, जर्मन लैंग्वेज सीखना या आइल्स कर लो, दोनों में से एक, और साथ में क्या करना है, हमें TestAS की तैयारी कर लेनी है। TestAS की तैयारी करने से ये क्या होता है कि आपका जो बेसिक लेवल है ग्रेजुएशन का, वो थोड़ा आपका शार्प हो जाता है। उससे आपको पता चल जाता है जिस पढ़ाई के लिए मैं जा रहा हूँ, मैं उस पढ़ाई में कितने लेवल पे हूँ। क्योंकि अगर आप कंप्यूटर साइंस में जा रहे हैं तो कंप्यूटर टेस्ट के हिसाब से वहाँ पे टेस्ट लिया जाता है, इलेक्ट्रिकल में जा रहे हैं या मैकेनिकल में जा रहे हैं उसके भी यहाँ पे एग्ज़ाम लिया जाता है। तो एम्बेसी को और यूनिवर्सिटी को पता चल जाता है हाँ बच्चे का बेस क्लियर है, जब बच्चा एलिजिबल है। क्योंकि बहुत सारे बच्चे घबरा रहे हैं, TestAS बहुत ही डिफिकल्ट है, घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जब तक आप कोशिश नहीं करेंगे, 10 12 15 दिन क्लासेस नहीं लगाएंगे, तो आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आएगी। क्योंकि जो आपने TestAS में देने जा रहे हैं वही आपको ग्रेजुएशन में पढ़ाया जाएगा। तो आपने बस घबराना बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जब इंडिया में हम स्टडी करते हैं, अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं, जैसे आईआईटी में, तो पहले क्या होता है जेईई का एग्ज़ाम देना पड़ता है, एडवांस का एग्ज़ाम देना पड़ता है, तो वो बच्चे भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। तो इंडिया में भी ऐसा नहीं है कि आप एडमिशन ले लो वो आप पढ़ाई करना शुरू कर दो। इंडिया में भी ऐसी बहुत सारी यूनिवर्सिटी जो एग्ज़ाम लेती हैं, नीट का एग्ज़ाम हो गया, जेईई एडवांस का एग्ज़ाम हो गया। तो दिल्ली इंडिया में भी वैसे ही रूल है और जर्मनी में भी वैसा रूल है। फ़र्क यह होता है आप घटिया यूनिवर्सिटी में पढ़ना चाहते हो जहाँ कोई करियर नहीं है, या तो उस यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हो जहाँ पे करियर ही करियर है। तो इंडिया में ऐसे बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं जहाँ पे आप अपना करियर बना सकते हैं। अगर आप जिन लोगों का सपना होता है कि नहीं हमें फ़ॉरेन जाके अब्रॉड वाली फीलिंग लेनी है, अब्रॉड की हमें इन्फॉर्मेशन लेनी, क्योंकि इनकी जो स्टडी होती है थोड़ी एडवांस लेवल पे होती है, जिससे हर बच्चे का इंटरव्यू क्लियर करना बहुत आसान हो जाता है। तो इंटरव्यू क्लियर करना बहुत डिफरेंट डिफरेंट वे है वहाँ पे। जब आप किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ लेते हैं तो इंटरव्यू लेने के लिए बहुत सारी कंपनीज आती है, वो बच्चों को हायर करते हैं, तो उसमें भी आपका वो लेवल आपका देखा जाता है। आप टेंथ से लेके इंडिया की स्टडी लेके और जो फॉरेन की स्टडी है दोनों मिला के आपके कितने अंदर इंप्रूवमेंट, कितनी आपको प्रैक्टिकल इन्फॉर्मेशन, कितनी आपको स्किल की नॉलेज है, तभी आप वहाँ पे आप करियर बना सकते हैं। क्योंकि वर्ल्ड में देखा जाए सबसे ज़्यादा अगर कहीं सैलरी मिलती है, अगर आईटी फील्ड में हो या मैकेनिकल फील्ड में हो, तो वो जर्मनी ही है। पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा इंजीनियर को जो सैलरी मिलती है वो जर्मनी के अंदर ही है। तो इन सारी चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए एक मैनेजमेंट की भी ज़रूरत पड़ती है। अगर आप एमबीए के स्टूडेंट हैं या एमबीए करने के लिए जा रहे हैं या कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, तो वहाँ पे जाके भी अपना करियर बना सकते हैं। क्योंकि अगर आप लाइफ बनाना चाहते हैं, अपनी फैमिली को बुलाना चाहते हैं, सबसे बेस्ट कंट्री मानी जाती है जर्मनी। इनका आप पासपोर्ट चेक करेंगे गूगल में, वर्ल्ड में नंबर वन या सेकंड नंबर पर आता रहता है इनका।
और जो उनके वहाँ पे फैसिलिटी हैं, गवर्नमेंट आपको फ्री स्टडी भी दे रही है, फ्री मेडिकल भी दे रही है, आपको जो पीआर अप्लाई करना है वो भी आपको फ्री देते हैं, जहाँ पे कोई ज़्यादा आपको पैसे या फ़ाइन भरने की जरूरत नहीं पड़ती है। अगर आप यहाँ पे सिंपल रूल फॉलो भी करेंगे आपको बड़े आराम से पीआर मिल जाएगी, क्योंकि रूल फॉलो करने में बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। तो पहले बेसिक क्लियर कर दो, आपका कोई वहाँ पे क्रिमिनल कोड नहीं होना चाहिए, आपकी जर्मन लैंग्वेज कंप्लीट होनी चाहिए वहाँ पे जो उनकी रिक्वायरमेंट है, और आपका जो टैक्स है वो बराबर देते रहने चाहिए। जो तीन चीज़ें आप फॉलो करेंगे तो आपको आराम से वहाँ पे पीआर के लिए एलिजिबल हैं। यहाँ पे ऐसा कोई टाइम ड्यूरेशन नहीं है, पाँच साल के अंदर मिलेगा, दस साल के अंदर मिलेगा। जितना ज़्यादा आप टैक्स देंगे, जितना ज़्यादा कंट्री को बेनिफिट देंगे, उतनी जल्दी आपको पीआर मिलने के चांस होते हैं। तो इसलिए हर कोई आदमी जर्मनी जाना चाहता है, क्योंकि जर्मनी में कोई टेंशन नहीं है, वहाँ पर जो फूड है वो भी ऑर्गेनिक मिलता है। तो रही बात TESTAS के बारे में, अगर आपको TESTAS के बारे में किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है तो आप मुझसे इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, कैसे आपने क्लासेस लेनी, कैसे आपने तैयारी करनी है, हम आपको उसके बारे में पूरा गाइड करेंगे, कैसे आपने उसका बैच लेना है, कौन सा आपका टाइमिंग सेट रहेगा वो भी आपको पूरा बता दिया जाएगा। अगर आप जर्मन लैंग्वेज के बारे में कुछ जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, उसके बारे में आपको पूरी हेल्प कर सकते हैं। अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं, वीज़ा प्रोसेस भी कराना चाहते हैं तो भी हम इससे पूरी मदद ले सकते हैं। अगर आप ओवरऑल सारा कुछ जानना चाहते हैं तो आप जब चाहे मुझे एक दिन पहले मीटिंग कर सकते हैं। अगर मुझसे मिलना चाहते हैं एक दिन पहले अपॉइंटमेंट लेके मुझसे मीटिंग फिक्स करिए, आपके जितने भी डाउट होंगे सारे क्लियर कर दिए जाएंगे। अगर आपको जर्मनी के एडमिशन के बारे में प्रोसेस जानना चाहते हैं तो बहुत जल्दी मैं उसका एक एडमिशन प्रोसेस लेके आने वाला हूँ। उस वीडियो के अंदर मैं पूरा बताऊंगा कि आप एडमिशन और वीज़ा दोनों कैसे ले सकते हैं, TESTAS की तैयारी कैसे कर सकते हैं, जर्मन लैंग्वेज की तैयारी कैसे कर सकते हैं। ऐसी बहुत सारी अपडेट मेरे पास आती रहती हैं। अगर आप चाहते हैं ऐसी अपडेट आपके पास मिलती रहे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये मेरा टॉपिक अच्छा लगा हो, अगर वो भी ऐसे टॉपिक चाहते हैं आते रहें, तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नमस्कार।